सो हेलो एवरीवन, आज है 9 मई और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम RVNL के बारे में, जिसे आप रेल विकास निगम के नाम से जानते होंगे। फिलहाल 260 के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसमें आज के दिन देखा जाए तो करीब 3 से 4% की गिरावट देखने को मिल रही है। मार्केट भी आज देखते हैं गिरते हुए देखने को मिल रहा है। 5 दिन के अंदर देखें तो मार्केट लगातार गिरते हुए देखने को मिल रहा है। 5 दिन के अंदर करीब करीब 800 850 पॉइंट से गिरते हुए देखने को मिल रहा है। वहीं अगर RVNL भी देखें तो लगातार गिरते हुए देखने को मिल रहा है। 5 दिन के अंदर 9 से 10% की गिरावट देखने को मिल रही है। और बस ये RVNL का ही हाल नहीं है, सारे ही रेलवे स्टॉक गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। अगर आप इरकॉन भी देखें तो इरकॉन में भी करीब देखते हैं चार साढ़े चार परसेंट गिरावट देखने को मिल रही है। IRFC भी अगर आप देखेंगे तो IRFC में भी करीब 2 से 3% गिरावट देखने को मिल रही है। 5 दिन के अंदर 7 से 8% गिर चुका है। वहीं बस रेलवे ही नहीं, जितने भी PSU stocks अगर आप देखते हैं, भेल भी देखेंगे तो भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इसमें भी करीब 4% गिरावट देखने को मिल रही है। अभी फिलहाल 274 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ये गिरावट क्यों हुई है मैं आपको सीधा बता देता हूँ। लगातार FI stock को सेल करते हुए देखने को मिल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब डाउ जोन या फिर यूएस मार्केट में कुछ हो रहा है इसकी वजह से आपको मार्केट गिरते हुए देखने को मिल रहा है। ये सीधा सा है, FI अपना स्टेक लगातार सेल करते हुए देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से मार्केट आपको गिरते हुए देखने को मिल रहा है। और आपको पता है इलेक्शन का टाइम है, पिछले इलेक्शन में भी यही हो रहा था, इस बार के इलेक्शन में भी आपको यही देखने को मिल रहा है। 90% कंफर्म है कि हाँ बीजेपी ही गवर्नमेंट आने वाली है, पर मार्केट को इससे ये मतलब नहीं पड़ता है। मार्केट को पूरा अगर कंफर्म न्यूज रहता है तभी मार्केट में रैली आएगी, नहीं तो मार्केट अभी आपको वॉलेटिलिटी भी देखने को मिलने वाला है। और जितने भी गवर्नमेंट स्टॉक के सब में आपको ऐसा ही करेक्शन देखने को मिलने वाला है। मैंने पुराने वीडियो में भी यही कहा था कि फिलहाल गवर्नमेंट स्टॉक्स को बाई मत करिए, और जब अगर बीजेपी गवर्नमेंट आती है तो इन्हीं स्टॉकों में आपको सबसे ज्यादा रैली देखने को मिलने वाली है। मार्केट कैप देखेंगे अगर RVNL का तो 54,429 करोड़ का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। स्टॉक पीस का 37.4 का है। एक इतनी अच्छी खासी रैली के बाद अभी भी स्टॉक अंडर वैल्यूड है, तो आप स्टॉक की तरफ जा सकते हैं, पर फिलहाल एंट्री आपको नहीं लेनी है। अभी पूरा एक महीना बाकी है इलेक्शन का रिजल्ट आने में, तो अभी ये स्टॉक और भी गिरते हुए देखने को मिल सकता है। अगर आप देखेंगे इसका सेल्स तो इनका सेल्स भी लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। दिसंबर 2020 में 3732 था, जो कि फिलहाल दिसंबर 2023 में 4689 हो चुका है। तो यहाँ अच्छा खासा सेल्स में जंप देखने को मिल रहा है। इसी वजह से प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखें तो 463 करोड़ का हो चुका है, 342 करोड़ से बढ़कर। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखेंगे तो 220 करोड़ था, जो कि फिलहाल 249 करोड़ हो चुका है। तो इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट है बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। और इनका अगर कैश फ्लो देखेंगे, जो नेट कैश फ्लो माइनस सिक्सटी था, जो कि फिलहाल minus three thousand seven hundred fifty seven crore का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही खराब बात है कि इनका नेट कैश फ्लो माइनस में और वो बहुत ही ज्यादा है। वहीं अगर आप शेयर होल्डर पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर की होल्डिंग जून 2021 में 58.20 थी, जो कि फिलहाल 72.84 हो चुकी है। तो मार्च 2024 में तो यहाँ देखते हैं प्रमोटर की होल्डिंग देखते हैं थोड़ी सी घटते हुए देखने को मिल रही है। एफ की देखिए 0.25 थी, जो कि फिलहाल 2.32 हो चुकी है। तो यहाँ फॉरेन इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है, पर पिछले क्वार्टर से देखें तो घटते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि थोड़ा सा खराब है। डीआईएस की देखेंगे तो 9.26 थी, जो कि फिलहाल 6.18 हो चुकी है। तो डीआईएस ने भी अपनी होल्डिंग को डिक्रीज करा है।
पब्लिक की देखिए ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी नाइन थी, जो कि फिलहाल एटीन पॉइंट सिक्सटी सिक्स हो चुकी है। तो ओवरऑल स्टैंडर्ड पैटर्न का ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से बाई करने की सोच रहे हैं तो आप किसी भी प्राइस पे बाई कर सकते हैं। बाकी फिलहाल मैं आपको अगर शॉर्ट टर्म में रिटर्न बनाना चाहते हैं तो इस स्टॉक की तरफ मत जाइए, थोड़ा सा वेट करिए। इलेक्शन टाइम पूरा मतलब करीब आता है तभी स्टॉक में आप एंट्री लीजिएगा। और आपको लगता है कि बीजेपी गवर्नमेंट जीतने वाली तो आप स्टॉक की तरफ जा सकते हैं, या आपको इलेक्शन के बाद एक अच्छी खासी रैली दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। सो व्यूअर्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।